वंदे मातरम विद्यार्थियों, आज हम राजनीति विज्ञान की पाठ्यपुस्तक स्वतंत्र भारत में राजनीति के अध्याय छः लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट का क्विक रिवीजन करेंगे। प्रयास करूंगा कि बहुत ही कम समय में आपके पूरे पाठ का जो क्विक रिवीजन हो जाए। आइए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट है, सन उन्नीस सौ सड़सठ के बाद से भारतीय राजनीति में जो बदलाव आ रहे थे उनके बारे में हम पहले ही पढ़ चुके हैं। इंदिरा गांधी कद्दावर नेता के रूप में उभरी और उनकी लोकप्रियता अपने चरम पर थी। इस दौर में दलगत प्रतिस्पर्धा कहीं ज़्यादा तीखी और ध्रुवीकृत हो चली थी। इस अवधि में न्यायपालिका और सरकार के आपसी रिश्तों में भी तनाव आए। सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार की कई पहलकदमियों को संविधान के विरुद्ध माना, यानी सरकार और न्यायपालिका के बीच में टकराव की स्थिति हुई। उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में कांग्रेस ने गरीबी हटाओ का नारा दिया। एक बहुत ही महत्वपूर्ण नारा, गरीबी हटाओ का नारा किस समय दिया गया? उन्नीस सौ इकहत्तर में किसके द्वारा दिया गया? इंदिरा गांधी के द्वारा दिया गया। बहरहाल उन्नीस सौ इकहत्तर बहत्तर के बाद के सालों में भी देश की सामाजिक आर्थिक दशा में खास सुधार नहीं हुआ। उन्नीस सौ तिहत्तर में चीज़ों की कीमतों में तेईस फीसदी और उन्नीस सौ चौहत्तर में तीस फीसदी इजाफा हुआ। कई बार ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि कितनी महंगाई में कितना बढ़ोतरी हुई और इस तीव्र मूल्य वृद्धि से लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ा, कठिनाई हुई। उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर के वर्ष में मानसून असफल रहा। इससे कृषि की पैदावार में भारी गिरावट आई। खाद्यान्न का उत्पादन आठ प्रतिशत कम हो गया और आर्थिक स्थिति की बदहाली को लेकर पूरे देश में असंतोष का माहौल था। उन्नीस सौ साठ के दशक से ही छात्रों के बीच विरोध के स्वर उठने लगे थे और ये स्वर इस अवधि में और ज़्यादा प्रबल हो उठे। अगला हमारा पॉइंट है उन्नीस सौ चौहत्तर में उन्नीस सौ चौहत्तर के मार्च में बढ़ती हुई कीमतों के कारण खाद्यान्न के अभाव, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार के खिलाफ बिहार में छात्रों ने आंदोलन छेड़ दिया। तो ये भी प्रश्न बनता है कि किस राज्य में छात्रों ने आंदोलन किया। दूसरा, आंदोलन के क्रम में उन्होंने जयप्रकाश नारायण जेपी को बुलावा भेजा। जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में चल रहे आंदोलन के साथ ही रेलवे के कर्मचारियों ने भी एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन का आह्वान किया। नक्सलवादी समस्या जो शुरुआत हुई थी, तो नक्सलवादी आंदोलन ने धनी भूस्वामियों से बलपूर्वक जमीन छीनकर गरीब और भूमिहीन लोगों को दे दी और वर्तमान में भी फिलहाल नौ राज्यों के लगभग पिछहत्तर जिले नक्सलवादी हिंसा से प्रभावित है। इनमें से अधिकार अधिकांश जो इलाके हैं बहुत पिछड़े इलाके हैं और आदिवासियों की जनसंख्या इन क्षेत्रों में ज़्यादा है। उन क्षेत्रों में नक्सलवाद की समस्या अभी भी है। जैसे उदाहरण के लिए छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा के कई जिलों में ये नक्सलवाद की समस्या है। अगला पॉइंट है, दो और बातों ने न्यायपालिका और कार्यपालिका के संबंधों में तनाव बढ़ाया। पहला था उन्नीस सौ तिहत्तर में केशवानंद भारती के मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा फैसला सुनाने के तुरंत बाद भारत के मुख्य न्यायाधीश का पद खाली हुआ। लेकिन उन्नीस सौ तिहत्तर में सरकार ने तीन वरिष्ठ न्यायाधीशों की अनदेखी करके न्यायमूर्ति ए एन रे को मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया। तो ये भी काफ़ी विवादित रहा। कौन से न्यायाधीश को नियुक्त किया गया मुख्य न्यायाधीश? तो न्यायाधीश ए एन रे। इनको तीन जो उनसे वरिष्ठ न्यायाधीश थे उनकी अनदेखी करके नियुक्त किया गया था। दूसरा, 12 जून उन्नीस सौ पचहत्तर के दिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने या इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने न्यायाधीश जगमोहन लाल सिन्हा ने एक फैसला सुनाया और राजनारायण ने जो भी इंदिरा गांधी के खिलाफ उन्नीस सौ इकहत्तर में बतौर चुनाव खड़े हुए थे, इन दलों ने 1925 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को दिल्ली के रामलीला मैदान में प्रदर्शन भी किया और जो राजनारायण कैंडिडेट जो थे वो इंदिरा गांधी के खिलाफ खड़े हुए थे, उनके पक्ष में इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया था। 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर के दिन सरकार ने घोषणा की कि देश में गड़बड़ी की आशंका है और इसी तर्क के साथ उसने संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन को लागू कर दिया। तो गंभीर संकट की घड़ी आन पड़ी और इस वजह से आपातकाल की घोषणा भी जरूरी हो गई। तो ये 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर की बात है। अगला है बयालीसवां संविधान संशोधन। इसके जरिए अनेक बदलाव हुए, जिनमें से एक था देश की विधायिका के कार्यकाल को पाँच साल से छह साल करना। बयालीसवें संशोधन में ये बहुत महत्वपूर्ण बदलाव किया गया था। जो विधायिका का कार्यकाल होता था एमपी एमएलए वगैरह सब का, पाँच वर्ष से बढ़ा करके छः साल किया गया। हालांकि बाद में उन्नीस सौ चौवालीसवें संशोधन के द्वारा इसको वापस निरस्त भी कर दिया गया था। और यह व्यवस्था मात्र आपातकाल की अवधि भर के लिए नहीं थी। इस तरह देखें तो उन्नीस सौ इकहत्तर के बाद में आम चुनावों में उन्नीस सौ छिहत्तर के बदले उन्नीस सौ अठहत्तर में करवाए जा सकते थे, यानी कि जो उसकी समय सीमा पाँच से छः साल करवा दी थी। और आपातकाल के दौरान छः सौ छिहत्तर नेताओं की गिरफ्तारी हुई। शाह आयोग का आकलन था कि निवारक बंदी कानूनों के तहत लगभग एक लाख ग्यारह हजार लोगों को गिरफ्तार किया गया। शाह आयोग अगर आपको पता हो तो आपने पाठ्यपुस्तक में पढ़ा होगा, जो आपातकाल के विरुद्ध में या आपातकाल की जांच के लिए जो आयोग गठित किया गया था उसको शाह आयोग कहा गया। शाह आयोग ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि निगम महाप्रबंधन को दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर के दफ्तर से 25 जून उन्नीस सौ पचहत्तर की रात को दो बजे मौखिक आदेश मिला। अठारह महीने के आपातकाल के बाद में, यानी जो जून पचहत्तर से लेकर के उन्नीस सौ सतहत्तर के जनवरी माह में सरकार ने चुनाव करवाने का फैसला किया और सतहत्तर के मार्च में चुनाव हुए और ऐसे में विपक्ष को चुनावों की तैयारी में कम समय मिलता मिला। कांग्रेस को लगभग जो भी मत है उसमें एक सौ चौवन सीटें मिली थी और उसे 35 परसेंट से भी कम मतदान या वोट हासिल हुए। जनता पार्टी उनके साथी दलों को लोकसभा में कुल पाँच सौ बयालीस में से 330 सीटें प्राप्त हुई और जिसमें अकेले जनता पार्टी को दो सौ पंचानवे सीटें प्राप्त हुई। उन्नीस सौ अस्सी के जनवरी में लोकसभा में नए सिरे से चुनाव हुए। इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में एक बार फिर उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनावों की वाली कहानी दोहराई और भारी सफलता हासिल की। कांग्रेस को तीन सौ तिरपन सीटें मिली, यानी जो सीटें उन्नीस सौ सतहत्तर के चुनाव में जो सीटें हार गई थी वो उन्नीस सौ अस्सी के चुनाव में इंदिरा गांधी को पुनः मिली।
और सत्ता में आई। 1977 से नवासी के चुनाव में लोकतांत्रिक राजनीति का एक और सबक सिखाया गया। सरकार सरकार अगर अस्थिर और कलह भी हो जाता है। 1977 और 80 के चुनाव के बीच दलगत प्रणाली में नाटकीय बदलाव आए। उन्नीस सौ उनहत्तर के बाद से कांग्रेस को सबलों समाहित, कांग्रेस का जो भी समाहित करने का, चलाने का जो स्वभाव है बदलना शुरू हुआ। आपातकाल और उसके आसपास की अवधि में हम संवैधानिक संघ की अवधि के रूप में भी देखा जा सकता है और इन शक्तियों का आपातकाल के दौरान दुरुपयोग भी हुआ। इस तरीके से ये कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स जो बन रहे थे इस पार्ट से संबंधित, जिसका नाम था लोकतांत्रिक व्यवस्था का संकट, इसको मैंने बताने का प्रयास किया है। थोड़ा सा जो भी लिखा हुआ है उसमें लैंग्वेज की जो भी मिस्टेक है उस कारण से थोड़ी समस्या है, लेकिन प्रयास करूंगा कि इस पार्ट से संबंधित जितने भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं उनका वीडियो मैं अलग से अपलोड कर रहा हूं, आप वो देख लें। और इस पार्ट से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न अगर बन रहे होंगे तो उनका वीडियो मैं अलग से अपलोड कर दूंगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।